नमस्कार दोस्तों, मैं कंचन TNN रेडियो से। प्रस्तुत है आज के मुख्य समाचार। आइए जानते हैं आज की सुर्खियाँ। चीन से फिर होगी बातचीत, गतिरोध समाप्त करने पर होगी चर्चा। महाराष्ट्र ने 30 जुलाई तक बढ़ाया लाकडाउन, मुख्यमंत्री ने कहा नहीं दे सकते हैं छूट। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने तेल की बढ़ती कीमतों को वापस लिए जाने की मांग की। नेपाल में छात्रों ने किया चीन का विरोध। आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। पूर्वी लद्दाख में सीमा पर तनाव के बीच भारत और चीन के बीच फिर से सैन्य वार्ता होगी। भारतीय और चीनी सैन्य प्रतिनिधिमंडल लेह के चुशुल सीमा पर जारी गतिरोध को खत्म करने पर चर्चा करेंगे। ये दोनों दिनों में तीसरी मुलाकात होगी। इस बार बातचीत भारतीय पक्ष में चुशुल में होगी। पिछली दो बैठक चीन की ओर से मोल्डो में हुई थी। महामारी कोरोना वायरस को लेकर महाराष्ट्र में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। ऐसे में सरकार ने लाकडाउन की अवधि 31 जुलाई तक बढ़ा दी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने भी साफ किया था कि 30 जून के बाद भी राज्य में आंशिक छूट के साथ लाकडाउन जारी रहेगा। राज्य के चीफ सेक्रेटरी अजॉय मेहता की तरफ से लाकडाउन बढ़ाने के आदेश जारी करते हुए कहा कि राज्य में कोरोना वायरस के फैलने का खतरा लगातार बना हुआ है, इसलिए वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए ज़रूरी उपाय के तहत ये कदम उठाया गया है। हालांकि लाकडाउन के दौरान राज्य में ज़रूरी दुकानें खुले रहेंगी। पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने मोदी सरकार से अपील की है। उन्होंने कहा है कि पेट्रोल डीजल की बढ़ी कीमतें मोदी सरकार फौरन वापस ले। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के बीच पेट्रोल डीजल में लगातार हो रही बढ़ोतरी ने देशवासियों का जीना बेहद मुश्किल कर दिया है। आज दिल्ली और अन्य बड़े शहरों में पेट्रोल की कीमतें अस्सी रुपये प्रति लीटर के पार हो गई है। 25 मार्च को लाकडाउन के बाद पिछले तीन महीने में मोदी सरकार ने 22 बार लगातार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाए हैं। इससे पहले कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने कोरोना संकट के बीच पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ाने के सरकार के फैसले को जनता के साथ अन्याय बताते हुए लोगों से इसके विरुद्ध शुरू किए गए अभियान में शामिल होने का आह्वान किया है। उधर चीन की विस्तारवादी नीतियों से नेपाल जैसे उसके मित्र देश काफ़ी परेशान हैं। वो नेपाल में अवैध रूप से ज़मीन कब्जा करने में लगा हुआ है। नेपाल में बढ़ते चीनी दखल और उसके विस्तारवादी नीति का बड़े पैमाने पर विरोध हो रहा है। सोमवार को कई जिले में बड़ी संख्या में छात्र सड़कों पर उतर आए और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के पुतले जलाए। प्रदर्शनकारियों ने चीन वापस जाओ के नारे लगाए और नेपाल की हड़पी 36 हेक्टेयर ज़मीन वापस करने की मांग की। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलूंगी मैं, यानी कि आपकी दोस्त कंचन, आपके अपने रेडियो चैनल यानी कि TNN रेडियो में। आज के लिए इतना ही। दीजिए अनुमति अपनी दोस्त को। नमस्कार।